स्मार्ट फोन्स के दुनिया बड़ी होती जा रही है हर महीने नई तक्नीक से लैस स्मार्ट फोन भारतिय बाजार में लॉंच हो रहे हैं इस लिहाज से फरवरी का महीना भी खास रहने वाला है अगर आप अपने लिए नया स्मार्ट फोन खरीदना चाहते हैं तो आईए एक नजर डालते हैं इस महीने लॉंच होने वाले नए स्मार्ट फोन और उनकी खासियतों पर इस महीने लाँच होनेँ वाले स्मार्ट फोन्स में OPPO, Xiaomi, Realme, Vivo और Samsung जैसे कमपनियां शामिल है खबर है कि इस महीने OPPO Reno 되지 के दो नए स्मार्ट फोन लेकर आ रहा है कमपनी इसी महीने Reno 7 और Reno 7 Pro स्मार्ट फोन को लाँच करेईगी दोनों ही स्मार्टफोन को चीन में लॉंच कर दिया गया है और अब इसका भारत में इंतजार है ओपो रेनो 7 प्रो को मीडिया टेक दिमेंसिटी 1200 मैक्स प्रोसेसर से लैस किया गया है साथ ये फोन फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है ओपो रेनो 7 सीरीज 12 GB रैम और 256 GB स्टोरेज के साथ आएगी शियोमी भी अपने नए प्रोड़क्ट के साथ तयार है कमपनी 9 फरवरी को रेडमी नोट 11 स स्मार्टफोन को लॉंच करने जा रही है ये फोन अपने सीरीज का दूसरा प्रोड़क्ट होगा इससे पहले कमपनी ने रेडमी नोट 11 T 5G को बजार में लॉंच किया था इस फोन में 109 मेगा पिक्सल का कैमरा लगा होगा कमपनी के मुताबिक इस फोन का डिस्प्ले भी शांदार होगा माना जा रहा है कि कमपनी जल्द ही इस स्मार्ट फोन से जुड़ी ज़्यादा जानकारी साजा करेगी रियल में इंडिया ने भी रियल मी 9 सीरीज के टीजर को जारी कर दिया है हाला कि अभी तक इसके लॉंच की तारिख का एलान नहीं हुआ है लेकिन माना जा रहा है कि कमपनी फरवरी में ही इन दोनों डिवाइस को बजार में लॉंच कर देगी कमपनी रियल मी 9 प्रो और रियल मी 9 प्रो प्लस को एक साथ लॉंच करेगी इन दोनों फोन्स का बेसबरी से इंतजार किया जा रहा है इसी महीने वीवो अपने नए फोन T1 5G को भी लॉंच करने जा रहा है बताया जा रहा है कि एक परफॉर्मेंस डिवन स्मार्टफोन होगा वीवो T1 5G को भी 9 फरवरी को लॉंच किया जाएगा ये स्मार्टफोन सिर्फ फ्लिपकार्ट पर विकरी के लिए उपलब्ध होगा कंपनी का दावा है कि 20,000 रुपे तक के सेग्मेंट में ये सबसे फास्ट और स्लिम 5G स्मार्टफोन होगा हाला कि फोन से जुड़ी जादा जानकारी लॉंच के वक्त ही पता चल पाएगी फरवरी में लॉंच होने वाले स्मार्टफोन की लिस्ट में सैमसंग भी शामिल है सैमसंग अपने फ्लैक्शिप प्रोडक्ट गैलेक्सी S22 का ग्लोबल डेब्यू नौ फरवरी को करने जा रहा है हाला कि ये फोन भारत में बिक्री के लिए कब से उपलब्ध होगी इसके बारे में जादा जानकारी नहीं मिल पाई है रिपोर्ट के मुताबिक कमपनी जल्द हीं गैलेक्सी S22, गैलेक्सी S22 प्लस और गैलेक्सी S22 अल्ट्रा को भारतिय बाजार में भी लाँच करेगी गषाद गैलेकि कमपनी ने अभी तक इन फोन की स्पेसिफिकेशन के बारे में जादा जानकारी साझा नहीं की है और नहीं इनके कीमतों के बारे में कोई खुलासा किया है लेकिन अगर आप एक नए स्मार्टफोन की तलाश में हैं तो ये चार स्मार्टफोन आपके लिए बेहतर आप्शन हो सकते हैं